जब आएगा आ, यीशु मसीहा ओ जब आएगा आ, यीशु मसीहा ओ क्या पाएगा हम सबको तैयार। क्या पाएगा हम सबको तैयार। जब आएगा यीशु मसीहा जब आएगा यीशु मसीहा। सोना नहीं तुम पाँच कुंवारी जैसे, आएगा यीशु जाने कब कैसे। सोना नहीं तुम पाँच कुंवारी जैसे, आएगा यीशु जाने कब कैसे। याद ये रखना भूल न जाना, याद ये रखना भूल न जाना, Bible की बात लिखी। जब आएगा आ यीशु मसीहा ओ जब आएगा आ यीशु मसीहा ओ। आत्मिकता में हर दिन बढ़ते रहना, स्तुति आराधना।
और करें प्रार्थना। आत्मिकता में हर दिन बढ़ते रहना, स्तुति आराधना और करें प्रार्थना। उसमें खोकर मग्न होकर, उसमें खोकर मग्न होकर करो सेवा मसीहा की। जब आएगा यीशु मसीहा, जब आएगा यीशु मसीहा, क्या वो पाएगा? हम सबको तैयार, क्या वो पाएगा? हम सबको तैयार जब आएगा यीशु मसीहा, ओ जब आएगा यीशु मसीहा, ओ जब आएगा यीशु मसीहा, ओ।
प्रभु यीशु मसीह के मधुर नाम में आप सबको जय मसीह की। प्रिय दर्शकों, आपका स्वागत है परमेश्वर के इस वचन की श्रृंखला में। जी हम बात कर रहे हैं परमेश्वर का वचन क्या है और परमेश्वर कैसे अपने लोगों से बातचीत करता आया है। हमने पिछले समय में देखा कि परमेश्वर ने कैसे बात करी। वो बादलों बादल उसके ऊपर यीशु मसीह पे छा गया और एक आकाशवाणी हुई और उस शब्द को, उस आवाज को सबने सुना कि परमेश्वर बोला। जी हाँ, परमेश्वर जब बोलता है तो उसका आनंद ही कुछ और होता है। मगर मेरे प्यारे भाइयों बहनों, एक बात याद रखना, यदि परमेश्वर आपकी गवाही के लिए आपके पक्ष में बोल रहा है तो यह हमारे लिए आनंद की बात है। परंतु यदि परमेश्वर आपके विरोध में बोले या किसी भी देश के विरोध में बोले तो समझ लीजिए यह बहुत हानि की बात है। और अभी तक हमने देखा कि परमेश्वर किसी के विरोध में नहीं बोला और जल्दी परमेश्वर किसी के विरोध में बोलता भी नहीं है, क्योंकि वो दयालु परमेश्वर है, अनुग्रहकारी है और करुणामय है, और इसलिए वो अपनी दया प्रकट करता है और दया के साथ, प्रेम के साथ और धीरज के साथ वो मनुष्यों से बात करता है। और बात सिर्फ वही करता है जो आ, उनके पक्ष की होती है, जो उसकी महिमा के लिए होती है, जो इंसान की आत्मिक उन्नति के लिए होती है। हम आज बात करेंगे परमेश्वर ने बातचीत करी मूसा के द्वारा। मगर इससे पहले कि हम मूसा के द्वारा बातचीत करें, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब परमेश्वर ने आदम को बनाया तो उसने डायरेक्टली आदम से बातचीत करी, सीधे उसने आदम से बातचीत करी और आदम से बातचीत करता रहा।
परंतु प्यारे, ए, मेरे प्यारे भाइयों बहनों, आदम से बातचीत करने का संपर्क तब टूटा जब आदम के जीवन में पाप आ गया और परमेश्वर ने उसे पूछा कि हे आदम तू कहाँ है। लास्ट टाइम जब उसने आदम से बात करी तो आदम से उसने पूछा कि आदम तू कहाँ है। आदम डर गया था और आदम ने वहां पर क्या बा-, बातचीत करी है, परमेश्वर की बातचीत हो रही है और परमेश्वर से बातचीत जो हो रही है वो एक अच्छी वार्तालाप नहीं है, वो एक अच्छी बातचीत नहीं हो रही है, क्योंकि प-, आदम जो था परमेश्वर का शब्द सुनकर डर गया। आदम जो था परमेश्वर से बात करना नहीं चाहता था क्योंकि वो परमेश्वर के सामने नहीं आना चाहता था। कारण क्या था? क्योंकि वो गलत था। परमेश्वर आपके सामने आना चाहता है आपसे बातचीत करने के लिए, परंतु क्या आप परमेश्वर के सामने आना चाहते हैं परमेश्वर से बातचीत करने के लिए? मेरे प्यारे भाइयों बहनों, यदि आप परमेश्वर के सामने नहीं आ सकते हैं या परमेश्वर के सामने आने से आप भयभीत होते हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं गलती है, क्योंकि परमेश्वर आपको बुलाता है आपसे बातचीत करने के लिए। परमेश्वर अपनी योजनाओं को और आपकी योजनाओं को डिस्कस करना चाहता है आपसे। परमेश्वर अपनी महिमा को आपके हाथ में सौंपना चाहता है। परमेश्वर हर एक तरीके से आपसे बातचीत करना चाहता है। परंतु हम जब सुबह उठते हैं, हमारा पूरा दिन जब शुरू होता है तब हमारा पूरा दिन जो है किसी और तरीके से बातचीत में होता है। या तो हमारी मोबाइल से बातचीत होती है, साइलेंट बातचीत होती है, या फिर हमारी अपने आपस की डिस्कस होती है, या हम बिजनेस की बातें करते हैं, या हम और किसी की, ए, पड़ोसियों की बुराई की बातें करते हैं, या हम अपने नातेदार रिश्तेदारों की बुराई की बातें करते हैं। हमारी बातचीत तो होती है, परंतु पूरे दिन, एक दिन में 24 घंटे होते हैं, उन 24 घंटों में हमारी परमेश्वर से क्या बातचीत होती है यह हमें नहीं पता होता है। और जब हमें ये नहीं पता है मेरे प्यारे भाइयों बहनों कि परमेश्वर से हमारी बातचीत क्या हो रही है, हम परमेश्वर से क्या बातचीत करें, तो हमारा जीवन जो है वो बिल्कुल उज्जवल नहीं होता है। हमारे जीवन में बहुत सी बातों को लेकर रुकावट आती हैं। क्यों आती हैं? क्योंकि उन रुकावटों के लिए, उन परेशानियों के लिए, उन उलझनों के लिए और हमें इस संसार के अंदर कैसे चलना है, उन सारी बातों के लिए हमें परमेश्वर से बातचीत करनी चाहिए। परंतु हमारा दिन ही परमेश्वर की बातचीत से नहीं होती है, हमारी दिन ही बुराई करने की बातचीत से शुरू हो जाती है। इसलिए आज का मनुष्य देखे बहुत परेशान और बहुत मुसीबत में बड़ा अकेलापन का अनुभव करता है। कभी कभार ऐसा लगता है कि उससे कोई बातचीत करने वाला नहीं है। हो सकता है मेरे प्यारे भाइयों बहनों, आपसे इस संसार के अंदर आपका कोई अजीज आपसे बातचीत करने से कतराता हो, आपसे कोई बातचीत करना नहीं चाहता हो, आपसे कोई बोलना पसंद नहीं करता हो, परंतु एक है जिसका नाम परमेश्वर है, जो स्वर्ग और पृथ्वी का सृष्टि करता है, जो यीशु मसीह के नाम से आपसे बातचीत करना चाहता है, आपको अपने पास बुलाना चाहता है और आपसे अपनी योजनाओं को डिस्कस करना चाहता है। तो आइए मेरे प्यारे भाइयों बहनों, ये यीशु मसीह के पास उससे बातचीत करें ताकि हमारे जीवन में उस शांति का अनुभव हो सके जो उससे बातचीत करने में होती है। ऐसे ही मूसा के द्वारा हम देखते हैं कि परमेश्वर ने मूसा के द्वारा बातचीत करी और एक अच्छी बातचीत करी, एक अच्छी वार्तालाप हुई है मूसा के साथ। आइए देखेंगे परमेश्वर के वचन से, मेरे साथ निकाल लीजिए। यदि आपके पास Bible है तो Bible को खोल लीजिए और उसमें से निकालिए गिनती की पुस्तक 12 अध्याय और उसका 8वां पद। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, उससे मैं गुप्त रीति से नहीं परंतु आमने सामने और प्रत्यक्ष होकर बातें करता हूं और वह यहोवा का स्वरूप निहारने पाता है। इसलिए तुम मेरे दास मूसा की निंदा करते हुए क्यों नहीं डरे। यहां पर जो बात है, जो परमेश्वर बातचीत कर रहा है, ये हारून और मरियम से बातचीत कर रहा है। हारून और मरियम जो थे ये मूसा के भाई बहन हैं और ये मूसा के विरोध में बात करने लगे। मूसा के कि मूसा ही सब कुछ है, क्या परमेश्वर ने मूसा से ही बात करी? क्या वो उसी को उसी से बातचीत करता है? परमेश्वर को ये बात अच्छी नहीं लगी, परमेश्वर को बहुत बुरा लगा, इसलिए उसने हारून और उसकी बहन मरियम को दोनों को लताड़ा कि क्या बात कर रहे हो तुम, कैसी बात कर रहे हो तुम। पर मैं मूसा से आमने सामने बैठ के बात करता हूं, कोई गुप्त रीति से नहीं करता हूं कि मूसा कहीं और मैं छुपा हुआ बात कर रहा हूं उससे, नहीं, मैं उसके आमने सामने आके प्रत्यक्ष में आकर मैं उससे बात करता हूं और वो मेरे रूप को, मेरे स्वरूप को निहारने पाता है। कितनी अजीब बात है, परमेश्वर मूसा के सामने आमने सामने बैठकर बातचीत कर रहा है और ये मूसा के लिए कितनी आनंद की बात होएगी, कितनी खुशी की बात होएगी। और जिस समय वो परमेश्वर के सामने बैठता था तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, परमेश्वर का ये वचन बताता है कि एक बार मूसा 40 दिन और 40 रात परमेश्वर के सामने बैठा रहा और परमेश्वर से 40 दिन 40 रात तक वो बातचीत करता रहा। और परमेश्वर का वचन बताता है कि उसे ना तो भूख लगी और ना ही प्यास लगी, उसे किसी भी प्रकार की भूख और प्यास नहीं लगी। वो परमेश्वर की बैठकर उसके सामने आमने सामने बैठकर उसकी सुनता रहा, उसे निहारता रहा और जो शब्द उसके मुंह से निकल रहा था, जो आवाज परमेश्वर के मुंह से निकल रही थी, वो उसको आनंदमय बना रही थी। आ, मूसा जो था बड़ा खुश था इस बात से, परंतु उसका भाई अरुण और मरियम उसकी जो बहन थी, वो बड़े नाखुश होते थे। वो सोचते थे कि क्या बस मूसा अपनी चलाता है, मूसा सिर्फ अपनी बातें बोलता है, मूसा कुछ अपनी तरफ से कहता है। मगर नहीं, जो वो परमेश्वर की सुनता था वो आकर इजरायलियों को बताता था। जो परमेश्वर उससे कहता था, जिस तरीके की बातचीत परमेश्वर की उससे होती थी, वो उससे आकर वो इजरायलियों को, अपने लोगों को बताता था, देखो परमेश्वर ने मुझसे ये बातचीत करी है, देखो परमेश्वर ने तुम्हारे लिए ये संदेश मेरे द्वारा भेजा है, परमेश्वर ने ये बात तुमसे कही है, इसलिए इन चीजों को मानो, इन बातों को मानो, परमेश्वर कह रहा है। और हुआ क्या, हारून तो महायाजक था, इसलिए परमेश्वर ने उसको तो कुछ नहीं कहा, परंतु उसकी मूसा की जो बहन थी मरियम, उसको ऊपर से लेके नीचे तक कोढ़ी बना दिया। सफेद कोढ़ उसके शरीर के अंदर आ गया और वो सफेद कोढ़ से पीड़ित हो गई। क्यों हो गई? क्योंकि वो मूसा के विरोध में बोली। क्या परमेश्वर ने मूसा से ही बातचीत करी? क्या हमसे बातचीत नहीं करता है? क्या परमेश्वर मूसा को ही चाहता, हमें नहीं चाहता है? नहीं। जो शख्स, सोचिए उसकी काबिलियत कितनी होगी, उसकी पवित्रता कितनी होगी कि जो शख्स परमेश्वर के सामने पहुंचा है, परमेश्वर के सामने बैठा है, आप उस पे संदेह कर रहे हैं, आप उस पे उंगली उठा रहे हैं। आज भी यही होता है। क्या हम अक्सर अपने गिरेबान में झांक कर नहीं देते देखते हैं, हम अपने बातों को या अपने बारे में नहीं सोचते हैं, हम दूसरों के ऊपर उंगली उठाते हैं। खास तौर से मैंने एक चीज नोट की है कि लोग जो हैं प्रभु के दासों पे उंगली उठाए रखते हैं, हमेशा उनकी उंगली प्रभु के दासों पे उठी रहती है। यहां पर भी यही कारण हुआ, मगर उसके परिणाम भी देखने को मिले। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, हम कभी भी किसी के ऊपर उंगली ना उठाए। पता नहीं परमेश्वर किससे क्या बात कर रहा है, पता नहीं परमेश्वर किसको क्या संदेश दे रहा है, आप नहीं जानते हैं। ये सिर्फ परमेश्वर जानता है, और जो परमेश्वर से जिसकी वार्तालाप हो रही है वो जानता है कि परमेश्वर ने उससे क्या कहा है, परमेश्वर उससे क्या बातचीत करता है। परमेश्वर के बातचीत करने का तरीका और बहुत अलग-अलग है, जिसको हम आगे देखते चले जाएंगे कि परमेश्वर ने किस-किस तरीके से बातचीत करी, और आज के इस अंतिम समय में भी परमेश्वर मेरे से और आपसे बातचीत करता है। जी हाँ, ये तो मूसा की बात थी, परंतु यहाँ पर मूसा की बात खत्म नहीं होती है, यहाँ पर अभी शुरू होती है। मैं चाहूंगा कि मेरे साथ निकाल लीजिए निर्गमन की पुस्तक 33 अध्याय और निर्गमन की पुस्तक 33 अध्याय और उसका 11वां पद यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है।
और यहोवा मूसा से इस प्रकार आमने सामने बातें करता था जिस प्रकार कोई अपने भाई से बातें करता है। और मूसा तो छावनी में लौट आता था, परंतु यहोशू नामक एक जवान जो नून का पुत्र और मूसा का सेवक था, वे तंबू में से ना निकलता था। जी देखिए वहां पर क्या लिखा, इस वहां पर हमने पढ़ा कि मूसा, परमेश्वर जो है मूसा से प्रत्यक्ष रूप में आमने सामने बैठकर बातचीत करता है। यहां पर एक शब्द जुड़ गया है, यहां पर एक रिलेशनशिप परमेश्वर ने मूसा के साथ स्थापित की है। यहां पर परमेश्वर ने एक रिश्ता जो है वो मूसा के साथ बनाया है। और क्या कह रहा है कि मैं मूसा के आमने सामने बैठकर इस तरीके से बातचीत करता हूं जैसे एक भाई दूसरे भाई के सामने बैठकर बातचीत करता है। वाह, क्या बात है, कितने आनंद की बात है कि परमेश्वर जो है मूसा को अपना भाई बता रहा है। हाँ, जैसे भाई लोग आपस में बातचीत करते हैं, वो भाई की बात कर रहा है जिन भाइयों में प्रेम होता है, और जिन भाइयों में प्रेम होता है वो हमेशा एक दूसरे से खुशी से मिलेंगे, आनंद के साथ मिलेंगे। यहाँ पर एक मैसेज भी है जो मेरे और आपके लिए है। जी हाँ, एक भाई का आपस में मिलना क्या, क्या दर्शाता है। आज अगर देखा जाए तो कई कई महीने हो जाते हैं, कई कई साल गुजर जाते हैं, भाइयों भाइयों में बातचीत नहीं होती है। भाई लोग एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं, भाई लोग एक साथ बैठना पसंद नहीं करते हैं। हैं? यदि भाई लोग आपस में बैठे हैं, ये उन भाइयों की चर्चा कर रहा है, उन भाइयों के समान है। आप स्वयं देख सकते हैं अपने परिवार में या अपने रिश्तेदारों में या अपने समाज में, जिन भाइयों में प्रेम होता है, जो भाई आपस में मिले रहते हैं, वो जब एक दूसरे से बातचीत करते हैं तो उनके चेहरे पे नूर होता है, उनके चेहरे पे खुशी होती है। वो कहते हैं, हाँ भाई आज छुट्टी है, चलो बैठते हैं, कुछ बात करते हैं, कुछ काम की बात करते हैं, कुछ आनंद की बात करते हैं। और वो बैठते हैं और अपने परिवार के साथ बैठते, हंसते बोलते रहते हैं। एक खुशी अलग झलकती है। और भाई अगर आपस में नाराज हों तो वो नाराजगी भी अलग झलकती है। परंतु परमेश्वर यहाँ पर नाराजगी की बात नहीं करता है। परमेश्वर यहाँ पर एक खुशी की, एक आनंद की बात करता है जो उसके चेहरे से झलकती है जब मूसा उसके सामने बैठता है। और मूसा के चेहरे से वो खुशी झलकती है जब वो अपने परमेश्वर के सामने बैठता है। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, परमेश्वर यहाँ पर एक चीज बताना चाहता है, एक संदेश मूसा के माध्यम से मुझे और आपको ये देना चाहता है कि जब हम परमेश्वर के सामने बैठेंगे, जब हम परमेश्वर के सामने बैठते हैं तो परमेश्वर के चेहरे पे खुशी और आनंद होती है। ओ मेरा भाई आया है, ओ मेरा बेटा आया है, ओ मेरी बेटी आई है। और जब हमें भी ये एहसास होता है मैं अपने परमेश्वर के सामने बैठा हूं और मुझे एहसास है कि मेरा परमेश्वर मेरे सामने बैठा है, मैं अपने परमेश्वर के आमने सामने बैठ के बातचीत करता हूं, तो हमें भी आनंद होता है, ओ मेरा परमेश्वर स्वर्ग को छोड़कर मेरे सामने, मेरे घर में, मेरे गरीब घर में, मेरे, ए, गंदे घर में आकर बैठकर मुझसे बातचीत कर रहा है, मेरे बिस्तर पर बैठकर मुझसे बातचीत कर रहा है, मेरे कुर्सी आम, कुर्सी के सामने बैठकर मुझसे बातचीत कर रहा है। कितना आनंद होता है जब हमें इस चीज़ का एहसास होता है कि मेरा परमेश्वर, हम सबका परमेश्वर, इस स्वर्ग और पृथ्वी का परमेश्वर, इस स्वर्ग और पृथ्वी का सृष्टिकर्ता मेरे सामने बैठ के बातचीत कर रहा है। आप सोचिए, कोई बहुत बड़ा नेता या कोई बहुत बड़ा आदमी जो बहुत अच्छी पोस्ट रखता हो, या कोई फिल्मी नेता जो है, फिल्मी अभिनेता जो है आपके सामने, या कोई हीरोइन आपके सामने आए और कहे कि मैं आपसे पाँच मिनट दस मिनट बात करना चाहती हूँ, आपका जीवन जो है वह आनंद से भर जाएगा, आपका चेहरा खिल जाएगा। ओ ये इतना बड़ा नेता मेरे से बातचीत करना चाहता है, ओ इतना बड़ा हीरो जो है, हीरोइन जो है वो मुझसे बातचीत करना चाहती है। आप उससे पाँच मिनट दस मिनट बात करके बड़ा आनंद करेंगे और उसके बाद आप क्या करेंगे? आपकी प्रक्रिया बंद नहीं होएगी, आपकी क्रिया बंद नहीं होएगी, आपका ये आनंद यहीं समाप्त नहीं होगा। आप अपने इस आनंद को अपने यार दोस्तों में बांटोगे। वो हीरोइन ने मुझसे बातचीत करी है, आप सब जगह बताओगे, नातेदार रिश्तेदारों के साथ बताओगे, आप उनके साथ क्लिप खिंचवाओगे, फोटो खिंचवाओगे और उस फोटो को सबको सेंड करोगे, देखो मैंने इस, इसने मुझसे मेरे साथ बात करी है। आप ये नहीं कहोगे कि आपने उसके साथ बात करी है, परंतु आप ये कहोगे इसने मेरे साथ बात करी है और देखो ये मेरे साथ है और मैंने इसके साथ फोटो खिंचाई है। मगर मेरे प्यारे भाइयों बहनों, जब परमेश्वर आपके साथ बात करता है तो आप किसको बताते हैं? जब परमेश्वर आपके साथ बातचीत करता है तो आपका आनंद कहाँ जाता है? आप उठे, बड़ी सीरियस तरीके से आपने प्रार्थना करी, कभी रो रो रुक के करते हैं, कभी टेंशन में आके करते हैं, कभी बहुत उलझन में आके करते हैं, कभी माथों पे सिलबट लाकर प्रार्थना यानी परमेश्वर से बातचीत करते हैं और उठते हैं और चुपचाप बस उठ गए आपने, और उसके बाद उस प्रार्थना के परमेश्वर के सामने बैठ के बातचीत करी है, परमेश्वर ने आपसे बातचीत करी, उस बातचीत को आप किसको बताते हैं? किसी को नहीं बताते हैं आप। क्यों? क्योंकि आपके जीवन में परमेश्वर से बातचीत करने के बाद वो आनंद ही नहीं आया है जो संसारिक लोगों से बातचीत करने के बाद आनंद प्राप्त होता है।
कितना फर्क है। वो हीरो हीरोइन, वो नेता, वो अभिनेता जिसको परमेश्वर ने बनाया, जिनको एक दिन नाश हो जाना है, और वो स्वर्ग और पृथ्वी का सृष्टिकर्ता परमेश्वर यहोवा जिसने आकाश और पृथ्वी को बनाया और जो कभी नाश ना होने वाला परमेश्वर है, वो आपके समक्ष बैठकर बातचीत करता है या आप उसके समक्ष बैठ के बातचीत करते हैं। परंतु उस आनंद की बात, उस चीज को कहीं नहीं बताते हैं। परंतु मूसा में यह नहीं था। मूसा जब जब परमेश्वर के पास गया और जब जब वो परमेश्वर के पास गया और परमेश्वर के पास से उतर कर आया, उसने लोगों को बताया परमेश्वर ने मुझसे बातें की हैं। उसने बताया कि परमेश्वर ने मुझसे बातें करी हैं, परमेश्वर ने आप लोगों के लिए ये संदेश भेजा है, परमेश्वर आपके बारे में ये कह, कहना चाहता है, परमेश्वर की सोच आपके बारे में ये है, परमेश्वर का प्रेम आपके बारे में ये है। परंतु मेरे प्यारे भाइयों बहनों, एक चीज और बताना चाहता हूं। जब मूसा से परमेश्वर बात करता था तो उसके वो बताए या ना बताए, उसके चेहरे पे वो चिन्ह, वो लक्षण दिखाई देते थे। ओह, मूसा, मूसा ने आज कोई ए, ए, दर्शन देखा है, मूसा ने आज कोई स्पेशल बात करी है, मूसा के साथ आज कोई स्पेशल घटना घटित हुई है। और इससे बड़ी घटना और इससे बड़ी आनंद की घटना जो क्या होएगी कि वो अपने परमेश्वर के पास बैठ के बातचीत करी है। मगर हम लोग कहते हैं मैं परमेश्वर के समक्ष दो घंटे बैठा रहा, मैं घुटनों घुटने टेक कर प्रार्थना करता हूं, मेरे घुटनों में ठेठ हो गई है, मैं बहुत घंटों घंटों बैठकर प्रार्थना करता हूं, परंतु आपके चेहरे से वो बात झलकती नहीं है। परंतु आप जो हैं परमेश्वर का वो आनंद आपके चेहरे से दिखाई नहीं देता है। और दूसरी चीज, वो बातचीत क्या करी है परमेश्वर ने? क्या पर्सनली बातचीत करता है परमेश्वर आपसे? क्या सिर्फ बातचीत वो आपके लिए होती है? उसने जब भी मूसा से बातचीत करी, उसने लोगों को, अपने लोगों को नजरों में रख के करी। उसने जब भी लोगों से बात, आ, आ, किसी से भी बातचीत करी, खासतौर से मूसा से बातचीत करी, तो उसने लोगों को ध्यान में रख के करी। जा मूसा मेरे लोगों को ये बताते। उसने एक व्यक्ति को चुना है अपने आ, अपने लोगों के लिए बात करने के लिए। और मेरे प्यारे भाइयों बहनों, यदि परमेश्वर ने आपको चुना है कि आप उसके लोगों के बारे में बताएं, आप उसके लोगों के बारे में बातचीत करें, तो सोचिए ये बड़े गर्व और आनंद की बात है कि परमेश्वर ने आपको बातचीत करने के लिए चुना है, माध्यम बनाया है अपने और लोगों के बीच में आपको। जैसे मूसा माध्यम बना था परमेश्वर और लोगों के बीच में। जब भी लोगों के लिए कुछ कहना होता था, कुछ बात कहनी होती थी, कुछ संदेश भिजवाना होता था, वो मूसा से कहता था, मूसा यहाँ ऊपर, मुझे तुझसे कुछ बात करनी है, मुझे तुझसे कुछ कहना है। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, ये बड़े आनंद की बात है जब परमेश्वर कहे, हे Patrick Francis, मुझे तुमसे कुछ कहना है। हे रोनाल्ड मार्जी, मुझे तुमसे कुछ कहना है, यहाँ आओ मेरे पास, तुम बिस्तर से उठ जाओ, तुम बैठ जाओ, मैं तुमसे बातचीत करना चाहता हूं। तो सोचिए कितनी आनंद की बात होगी। वो परमेश्वर की पुकार। सैमुअल को जब परमेश्वर ने पुकारा, सैमुअल से जब परमेश्वर बातचीत करना चाह रहा था तो सैमुअल को पता नहीं चला। वो सोच रहा था एली मुझसे बातचीत करना चाहता है। वो भागा भागा गया, हाँ प्रभु बताइए आप क्या कहना चाहते हैं। नहीं नहीं, एली बोला मैं तुझसे बातचीत नहीं करना चाहता हूँ, मैं, मैंने तुझे नहीं पुकारा है। जब तीसरी बार गया तो एली के समझ में आया, ओ परमेश्वर इससे बातचीत करना चाहता है, परमेश्वर इससे बोलना चाहता है। तो उसने कहा अगर अब की आवाज आए तो कहना हे प्रभु बोल, तेरा दास सुन रहा है। और जब उसके बाद आवाज आई तो सैमुअल ने यही कहा, हे प्रभु बोल, तेरा दास सुन रहा है। एक बालक से परमेश्वर बातचीत करने लगा, एक बालक से परमेश्वर डिस्कस करने लगा, एक प्लानिंग बनाने लगा और परमेश्वर ने उसका अभिषेक किया कि मैं तेरे माध्यम से लोगों से बातचीत करूंगा। आपसे बातचीत करना चाहता है अपने लोगों के बारे में, आपसे बातचीत करना चाहता है अपने लोगों के लिए। तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, आप तैयार रहिए, अपने आप को तैयार करें कि परमेश्वर आपसे बातचीत करना चाहता है, ताकि उसकी बातचीत जो है वो उसके लोगों तक पहुंच सके। उसने आपको चुना है, वो आपको चुनना चाहता है। आगे बढ़िए, आगे आइए, संसार की बातचीत को छोड़ दीजिए। ये पूरी पूरी रात जो आप मोबाइल पे बातचीत करते रहते हैं, इससे कोई फायदा नहीं है। पूरी पूरी रा, रात जो है आप चैटिंग करते रहते हैं, इस चैटिंग की वार्तालाप से कोई फायदा नहीं है। परमेश्वर आपसे बातचीत करना चाहता है अपने लोगों के बारे में, परमेश्वर बातचीत करना चाहता है आपके बारे में, परमेश्वर बातचीत करना चाहता है आपके फैमिली के बारे में, परमेश्वर बातचीत करना चाहता है इस संसार के बारे में, परमेश्वर बातचीत करना चाहता है आपसे अपने अपने और आपके बारे में। क्या तैयार हैं सुनने को? यदि हाँ, उठ जाइए और चेहरे पे ऐसी मुस्कान लाइए जैसे मेरे चेहरे पे है। देख रहे हैं आप ना, मुझे कितना आ, आ, ये बात बताते हुए कितना आ, आनंद का अनुभव हो रहा है कि परमेश्वर बातचीत करता है। बड़ा अजीब सा लग रहा है मेरे को। सोचिए, अभी बातचीत कर रहे हैं कि परमेश्वर मुझसे बातचीत करता है, सडनली परमेश्वर एकदम आपके सामने, मेरे सामने आ जाए, हम शॉक्ड हो, परमेश्वर आया। और सही माने में इस समय भी परमेश्वर मेरे से, मेरे द्वारा आपसे बातचीत कर रहा है।
आपसे बातचीत कर रहा है, वो मेरे द्वारा आपसे बातचीत कर रहा है। तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, आइए उसकी आवाज़ को, उसकी मीठी आवाज़ को, उसके आनंद की आवाज़ को सुने और अपने जीवन में परमेश्वर का अनुभव करें, परमेश्वर की शांति का अनुभव करें, परमेश्वर के आनंद का, परमेश्वर के प्यार का और इस खुशी का जो मेरे चेहरे से दिखाई दे रही है, इसका अनुभव करें। आपको यह अनुभव प्राप्त होगा। आप यह अनुभव जब कर लेंगे तो आपको फिर इस संसार का कुछ भी दिखाई नहीं देगा। आइए परमेश्वर से बातचीत करते हैं। प्रभु इस वचन के द्वारा आप सबको आशीष दे। धन्यवाद। स्वर्ग और पृथ्वी के सृष्टिकर्ता परमेश्वर यहोवा एक बार फिर से आपसे अनुग्रह के सिंहासन के पास आते हैं और चाहते हैं प्यारे प्रभु आप अपने लोगों से बातचीत कीजिए, ताकि उस बातचीत के दौरान जो आनंद का अनुभव होता है, जो मूसा को हुआ, जो आपके लोगों को हुआ, उसका अनुभव कर सके और सबको आपकी वार्तालाप के बारे में, बातचीत के बारे में बता सके। ये प्रार्थना यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन और आमीन।